सुरस्पोर जिले के चंदौरा धाना में कृष्णा सार्थी की मौत के मामले में भाजपा के जाश कमेटी ने पार्टी को अपनी रिपोर्ट सौब दी है जाश रिपोर्ट में सार्थी की आत्महत्या पर सवाल उठाए गए हैं जाज कमीटी का कहना है कि कृष्णा फार्थी के 26 जून को लॉक अप में मौत हुई थी और पूरी परिस्तती हत्या की ओर इशारा करती है वहीं अभी तक पी-म रिपोर्ट भी नहीं आई है मौत की बेहर ने बताया कि जब देहर अंसकार हो रहा था तब उन्होंने देखा कि मौत की पीट पर चोट के निशान है भाजपा ने मौत की परिवार को मौवज़ देने के साथ ही दोशी पुलिस कर्मियों के खिलाफ हत्या का अपराद दर्ज करने की मांगी है जाबर जानकारी के साथ आशीश तिवारी जुड़ गए है हमारे साथ आशीश ये क्या है पूरा मामला देखे सुरजपूर जी लेके चनौरा थाने में संदे हस्पक परिस्टी में एक वेक्टिन आत्मार्ट्या कर लेकिए दरसल इसके खलाव कोई अपरादी प्रक्रण भी दर्ज नहीं था पूलिस में पूछताच के बाहने उसे थाने में लेकर पूलिस लेकर आई थी और संदीग हालात में उसकी मौत हो गई और आरोप लगा कि पूलिस में अपनी कस्टडी में रखने के दुरान उसकी बेदम पिटाई की थी और पिटाई के बाद उसने आत्मार्ट्या कर ली लेकिन बीजीपी ने इस पूरे मामले पर एक जांच कमिटी बनाई थी कमिटी में प्रिश्मुति बांधी विधायक फ कमिटी ने अपने रिपोर्ट आज आला कमान को सौपी है प्रदेश के और रिपोर्ट सौपने के बाद प्रेस कौंसेंस के दौरान बीजीपी ने आरोप लगाया है कि पुलिस की पिटाई के बाद ये मौत हुई है और इसे आत्मात्या की रूप देने की कोशिश की जा र 302 का मामला दर्च किया जाना चाहिए लेकिन प्राणबिक तौर पर पुलिस में केवल 10 जो पुलिस के अधिकारी कर्मिचारी उस वक्त पेनाते हैं उन्हें सुस्पेंड कर दिया है तमाम आरोप बीजीपी ने अपने इस रिपोर्ट में लगाए है और जिस तरीकी से बीजीपी जोशो से उखाईगी जी शुक्रिया आशीष तमाम जहनकारी के लिए